नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो एक फाइनेंशियल सेक्टर के बिलोंग करते हैं, मतलब एक फाइनेंशियल सेक्टर के ऊपर है। देखा जाए तो ये एक NBFC company आप बोल सकते हैं। तो फाइनेंस कंपनी होने के नाते भी इस कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा एक मतलब अच्छा खासा एक पॉजिटिविटी हमेशा देखने को मिलता है। और कंपनी आज देखा जाए तो 52 वीक लो के रेंज के ऊपर काम कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है, कंपनी के 52 वीक के लो के रेंज में काम करने का मकसद है कंपनी इस अच्छे सिचुएशन में भी अच्छा खासा एक मतलब ग्रोथ होने के मतलब उल्टा हो रहा है, मतलब पॉजिटिविटी जाने से कंपनी उल्टा जा रहा है, तो लगातार लगातार गिरते जा रहा है। तो इस गिरावट के पीछे कारण कौन सा है और साथ ही साथ इस कंपनी के ऊपर क्या निवेश करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया सर इस कंपनी के ऊपर 52 वीक के लो रेंज में भी ट्रेड कर रहे हैं, क्या अभी निवेश करूं, क्या अभी सही टाइम है इस कंपनी के ऊपर माल उठाना। तो चलो पूरा डिटेल डिस्कस करता हूँ। तो डिस्कशन करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको बहुत सारे वीडियोस इस चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के कंपनी के बारे में। तो कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी। तो देखिए मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के बारे में आज डिस्कशन करूंगा, क्योंकि कंपनी एक लाइफ इंश्योरेंस के ऊपर काम करते हैं, एक फाइनेंस के ऊपर काम करते हैं। अगर इसका कंपटीटर देखे तो जिस सेक्टर से बिलोंग करते हैं वो देखा जाए तो एक NBFC है, क्योंकि देखिए यहाँ पे फाइनेंस सेक्टर के ऊपर है और फाइनेंस इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्रीज के ऊपर बिलोंग करते हैं। तो फाइनेंस सेक्टर में आप लीडर कौन जानते हैं? बजाज फाइनेंस है, बजाज फिनसर्व है, SBI card है, बजाज होल्डिंग्स है, आप देख सकते हैं चोला फाइनेंस है, साथ ही साथ HDFC AMC है, मुथूट फाइनेंस है। उसके बाद जिसका नाम आता है वो है मैक्स फाइनेंशियल। तो देखिए मैक्स फाइनेंशियल जो है वो करीबन 22,800 करोड़ के मार्केट कैप है। इसका मतलब बहुत बड़ा कंपनी भी नहीं है, बहुत छोटा भी नहीं है, तो एक लार्ज कैप अभी बन चुके हैं। तो इस कंपनी के बारे में डिस्कशन करूंगा, क्योंकि मैक्स जो मतलब financial services है, इस कंपनी देखा जाए तो फाइनेंशियल इंडस्ट्रीज के ऊपर काम तो करते हैं, मगर इस कंपनी में कुछ खासियत है। चलो वो आपको दिखा देता हूँ। देखिए max financial services लिमिटेड, अभी देखिए इनकॉर्पोरेटेड ऑन 24 फरवरी 1988, मतलब कंपनी देखा जाए तो करीबन करीबन 30 सालों से भी ज़्यादा कंपनी, 30 साल नहीं और भी ज़्यादा होगा, तो करीबन 35 सालों से भी ज़्यादा कंपनी यहाँ पे बिजनेस कर रहा है। तो company is part of India's leading business conglomerate Max group. तो मैक्स जो ग्रुप है उसी का ही कंपनी है। कंपनी is यहाँ पे देखिए प्राइमरीली एंगेज ग्रोइंग एंड यहाँ पे देखिए जो नैरेटिंग बिजनेस इन्वेस्टमेंट एंड यहाँ पे देखिए providing management advisory services Indian group company. इसका मतलब कंपनी क्या करते हैं, मैनेजमेंट सर्विसेज भी देते हैं, साथ ही साथ आप देखेंगे तो कंपनी के इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी कंपनी का बिजनेस है। तो कंपनी का जो ग्रुप है उस ग्रुप ने एक अच्छा काम ये किया है कि its own and actively manage 81.83% majority stake in Max Life Insurance. तो सबसे ज़्यादा मेजोरिटी इसी के पास है, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के पास। India's largest non banking life insurance company, fourth largest private life insurance company है। तो इंडिया में जितने सारे लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है उनमें से आप सभी जानते हैं LIC भी है, साथ ही साथ SBI का भी लाइफ इंश्योरेंस है। तो उस सेक्टर से बिलोंग करे तो कंपनी 4 नंबर रैंकिंग में आ जाएगा। तो कंपनी में सब कुछ तो मैं यहाँ पे आपको डिटेल्स थोड़ा सा आपको डिस्कस कर चुका हूँ। अभी कंपनीज के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो पी रेशियो है वो मुझे बहुत ज़्यादा लगा, क्योंकि हमेशा कहा जाता है कि 10 से 30 के अंदर पी रेशियो होना चाहिए, मगर यहाँ पे जो पी रेशियो है वो 76 के आसपास है। तो सोचिए कंपनी का पी रेशियो बहुत हाई वैल्यूएशन में देखने को मिला। कंपनी का return of equity, return of capital employed भी वीक लेवल्स में देखने को मिला। इंडस्ट्रीज के बारे में बात करूँ, इंडस्ट्रीज पी रेशियो 25 है और इसका पी रेशियो 76 है। इसका मतलब बहुत हाई वैल्यूएशन में चल रहा है, तो इसीलिए स्टॉक में लगातार लगातार गिरावट हो रहा है। तो आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कोई भी स्टॉक में गिरावट हो रहा है तो उसके पीछे कारण ढूंढना पड़ेगा। देखिए, जब कोई भी स्टॉक के ऊपर वैल्यूएशन हाई होता है तो लोग उस हाई वैल्यूएशन के ऊपर माल खरीदारी नहीं करते हैं, माल बेचते हैं, तो इसीलिए स्टॉक के ऊपर गिरावट एक माहौल देखने को मिलता है। तो देखिए कंपनी के ऊपर सबसे जो खासियत है, कंपनी का जो डेप्थ है वो ना के बराबर है, क्योंकि 500 करोड़ का डेप्थ है, करीबन 0.13% का डेप्थ है। एनुअली जो इनकम है 318 करोड़ के आसपास है। देखिए प्रोमोटर का जो होल्डिंग है 14.7% है, जो प्लेजिंग है वो 94% होल्डिंग प्लेजिंग है। यही चीज मुझे इस कंपनी के ऊपर सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा, सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट। आप कहेंगे सर नेगेटिव क्यों है? देखिए पहली बात, प्रोमोटर के पास तो होल्डिंग बहुत कम है 14.7%, और उनमें से 94% का होल्डिंग वो प्लेजिंग करके रखा। अभी प्लेजिंग क्या होते हैं, मान के चलिए आपके पास कोई भी कंपनी का 100 शेयर है, तो आप 100 शेयर को आपके पास है तो आपको लोन की ज़रूरत है, आपको पैसे की ज़रूरत है। आप क्या करेंगे, वो शेयर को आप बैंक के पास गिरवी रखकर आप पैसा उठा सकते हैं। तो अगर आपने वो आपका जो कंपनी का शेयर आपने जो गिरवी रखा, अगर बैंक को जो लोन आपने लिया वो लोन अगर मिटा नहीं पाए तो आपका जो 100 शेयर था वो बैंक के हाथ में चला जाएगा। तो इसीलिए मैं जरूर कहूँगा यहाँ पे जो प्लेजिंग रखा गया और वो भी 94%, ये बहुत बड़ा रिक्सी गेम प्रमोटर ने खेला है। तो मेरे हिसाब से इस तरीके से कंपनी अगर दिखे तो पहले से ही आप एक बार मतलब इस तरीके से कंपनी से दूरी रहिएगा। तो आप कहेंगे सर आपने तो पहले बता रहा था कि कंपनी अच्छा है। देखिए मैं कंपनी के कुछ पॉइंट्स दिखाऊंगा जो अच्छा है, फिर भी इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस कर रहा है उसके ऊपर निवेश किया जाए। देखिए सेल्स ग्रोथ नेगेटिव में है, प्रॉफिट ग्रोथ तो ना के बराबर है, और साथ ही साथ मार्केट कैप टू सेल्स के बारे में बात करें तो 0.80 के आसपास है। इसका मतलब कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स एकदम ना के बराबर है। डिविडेंड यील्ड, डिविडेंड जो पे आउट है वो 0.00 के परसेंट के आसपास है। तो एक चीज़ तो यहाँ पे क्लियर हो चुके हैं, कंपनी में जो मतलब डेटा है वो उतना खास नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस के इस बार क्वार्टर के रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो 62 करोड़ का प्रॉफिट किया। ऐसे नहीं कि कंपनी ने प्रॉफिट नहीं किया, कंपनी हर क्वार्टर में हर साल में कंपनी प्रॉफिट को मतलब मेंटेन कर रहा है, बहुत ज़्यादा तेजी नहीं हो रहा, एक ही रेंज के बाउंड के अंदर ही कंपनी का प्रॉफिट रेंज चलता रहता है। तो रिटर्न के मामले में शायद आपको 10 साल में 13% रिटर्न दे चुके हैं, मगर बाकी सालों में आप देखेंगे उतना खास कुछ परफॉर्मेंस नहीं है। सेल्स ग्रोथ ठीक होने के बाद भी प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव में है, रिटर्न ऑफ इक्विटीज भी वीकनेस में है। अगर आप इस कंपनी का कैश फ्लो देखेंगे तो कैश फ्लो में ऑब्वियसली आपको पॉजिटिविटी दिखेगा हमेशा। और इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, देखिए प्रमोटर 28% होल्डिंग था, आज वो माल बेचते बेचते 14% तक लेके आया। तो जो कंपनी के ऊपर प्रमोटर खुद एग्जिट हो रहा है तो उस कंपनी के ऊपर एक वीकनेस तो बनेगा ही बनेगा। आप कहेंगे सर FIS ने तो तगड़ा माल उठा के रखा, तो देखिए DIS ने भी माल उठा के रखा, तो कंपनी क्या खराब होगा? देखिए FIS और जो DIS होते हैं ना, वो माल तब तक खरीद के रखते हैं जब उसको प्रॉफिट ना मिले। अगर उसको प्रॉफिट मिल जाता है तो वो पूरा का पूरा माल बेच भी सकता है। तो इस तरीके से इंस्टीट्यूशन के ऊपर भी आपको डेटा तो जरूर देखना है, साथ ही साथ प्रोमोटर के भी डेटा देखना है। हाँ, अगर मैं मान लेता कि कंपनी के पहले से ही 14-15% का होल्डिंग था, आज वो 14% बन चुके हैं और प्रोमोटर के जो होल्डिंग है वो प्लेजिंग कोई भी नहीं है, मतलब कुछ भी प्लेजिंग नहीं है, तो मैं मान लेता मैं कंपनी के ऊपर प्रोमोटर भरोसा करते हैं। यहाँ पे जो प्रमोटर का जो भरोसा है वो मेरे हिसाब से बहुत बड़ा रिक्सी गेम प्रमोटर खेल रहा है, तो उस गेम के आप भी हिस्सेदारी होना चाहते हैं तो एक बार स्टडी जरूर करिएगा, उसके बाद कंपनी के ऊपर कुछ भी डिसीजन जरूर लेना। तो कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में एक बार बात करूँ तो कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से देखा जाए तो कंपनी एक ही रेंज बाउंड के ऊपर काम कर रहा था। मतलब कंपनी 2007 से कंपनी 2015 तक एक ही रेंज बाउंड के ऊपर काम किया। उसके बाद देखिए अच्छा खासा एक मोमेंटम देखने को मिला, 600 तक गया था, 660 तक। तो उसके बाद देखिए 2018 में 18 में लगातार गिरावट हुआ, उसके बाद कोविड भी आया, तब कंपनी का प्राइस रेंज आ गया था करीबन करीबन 280 रुपीज़ के आसपास। मतलब ये जो रेंज है 280 रुपीज़ के आसपास। उसके बाद वहाँ से जो तेजी दिखाया वो ज़बरदस्त है, करीबन 1200 के आसपास देखने को मिला। तो 280 से 1200, तो सोचना करीबन करीबन आपको 6 गुना के आसपास रिटर्न कंपनी दे चुके थे। तो इसीलिए रिटेल पब्लिक भी इस कंपनी के ऊपर इंटरेस्ट जताया है। और आप एक ध्यान से एक चीज़ देखना, जो हाई किए थे वो टाइम पीरियड कब था, जून 2021। तो तब से लेकर लगातार लगातार गिरावट हो रहा है। अभी जो रेंज आपको दिया हूँ तो वो रेंज बहुत स्ट्रांग है, 660 रुपीज़ के आसपास। इस रेंज को अगर तोड़ता है तो आपको नेक्स्ट जो लेवल देखने को मिलेगा करीबन करीबन 370 रुपीज़ के आसपास। ये लेवल बहुत स्ट्रांग है, इस लेवल को अगर तोड़ता है तो स्टॉक में कितना गिरावट होगा कुछ अता पता भी नहीं चलेगा। तो ये था मेरा मतलब एडुकेशन पर्पस में एक डिटेल्स डेटा। तो आप इस वीडियो को मतलब ध्यान से देखिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा, और मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। फिर तो नेक्स्ट नया एक स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। बाय।